अपने नोटबुक मुवी का नाम तो सुनाई होगा यह मूवी भी उन्हों नहीं लिखी थी आज के हमारी मुवी भी one of the best romantic movie है इसमें mystery है और इसका ending भी unexpected है पर फिर भी ending भी अच्छी है तो चलिए इस movie को explain करना स्टार्ट करते है इस movie में एक suspicious lady की एक town में आती है एक store owner से उसका प्यार हो जाता है जिसकी wife मर चुकी है पर उस लड़की का past उससे catch up कर लेता है तो उसका past क्या था यही हम movie में देखेंगे तो चलिए इस movie को explain करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम देखते है कि एक लड़की भाग रही है यह हमारा main character है जिसका नाम है केटी केटी अपने neighbor से help मांगती है और इसके बाद directly bus stop पर आ जाती है केटी का पीछा पुल पुलिस से चिपना जाती है इसके लिए भी टाउन परफेक्ट है बीच के बादे क्याफे इसके owner से बाते करती है यहां काम करने लग जाती है जो डिडेक्टिव केटी को ढूंड रहा था उसने bus stop के CCTV footage निकाले है इस footage से उसे पता चल जाता है केटी अटलांडा के बस में बेटी हुई थी अटलांडा इस तरह की सिटी है जहां से आप अमेरिका के कोई भी टाउन पर जा सकते हो इस डेटी की frustration और भी बढ़ जाती है केटी को रहने के लिए जगा चाहिए तो वूर्स में एक चोटा सा घरों बाय कर लीती है रात में उसे वाइलन्स के सपने आते इसी वज़े से वो सो नहीं पाती है आसपास जंगल है तो अलग-अलग आइनमल्स के आवाज भी उसे आते है यह पुरा ना उसे तो रात में वो नोटिस करती है कि उसके फ्लोर्स भी खराव है नेक्स वूबा केटी शॉपिंग के लिए जाती है जिस शॉप पर वो आती ह वह क्योट सी लटकी हैए जिसका नाम है लेक्सी केटी लेक्सी से पुच्छती है कि क्या आपके पास कोई पेंट वेगा पास है लेक्सी पुच्छती है कि प्लोर्स किस के लिए चाहिए do केटी कहती है कि मैं फ्लोर पेंट करने वाले हूं केटी को भी आड़ा बहुत अच्छा लगता है या फिर लेक्सी के फादर आते है जिसका नाम है एलेक्स यह हमारा और एक मेन क्यारक्टर है एलेक्स ने केटी को कल बस से उतर दे हुए देखा था एलेक्स को नहीं लगा था कि इसी टाउन में वो आई हुई है एलेक्स केटी से पुछता है कि तुम यहां कैसे रुख गई हो जैनरली लोग सिर्फ जरा हॉल्ट यहा लेते हैं केटी इस पर कुछ भी नहीं बोलती है केटी को कलर चाहिए तो एलेक्स उसे एक बुक देता है इस बुक में से वो अपना कलर चूस कर सकती है इस सिन में हम देख सकते है कि एलेक्स जब केटी से बात कर रहा था थोड़ा सा वो नर्वस था एलेस के साथ स्टोर में एक बुड़ा हाद में जिसका नाम है रोजर यह भी काम करता है एलेस केटी से जिस तरह से बात कर रहा था इस पर रोजर उसे चिड़ाता है नेकसे में हम देखते है केटी कैफे में काम करी थी तभी पूलिस आ जाते हैं केटी को लगता है कि उसे पकड़ने के लिए वो आये है पर पूलिस का और कुछ काम था वो फिर रिलाक्स होती है केटी जब घर पर आती है तो आएक औरत है जो उसकी घर में देख रही है यह हमारो और एक कैरेक्टर जिसका नाम है जो आपको मुवी में शायद लगेगा कि जो ज़ादा इंपोर्टन कैरेक्टर नहीं है पर यह जो भी सब करती है जो भी कहती है इस पर आप ध्यान रखिएगा मुवी के लास में आपको सब कुछ समझ मैंगा केटी जो से पुछती है तुम यहाँ क्या कर रही हो जो उसे सौरी कहती है कहती है कि मैं तुम्हारी नेबर ही हूँ मैं अकिली बढ़ जाती हूँ इसलिए मैं देख रही थी कि मेरा नेबर कौन है जो कहती है कि मुझे पता है कि तुम यहाँ क्यू आई हो सीटी में जो भागदर होती है बहुत साही आवज आती है इससे ज़रा दूर यहां बहुत ही शान्त लगता है यह इसलिए तुम यहाँ आई हो केटी भी इसके लिए एगरी करती है जो उसे कहती है कि रोड के सामने में रहती है अगर तुम्हें कुछ भी लगेगा तुम्हें तुम्हें help कर सकती हो नेक्सडे केटी फिर से एलेक्स के पास आती है उसने अब color choose कर लिया है एलेक्स कहता है कि paint आने में ज़रा वक्त लगेगा तब तक तुम्हारा नाम और number मुझे दे सकती हो याने कि जब भी paint आ जाए तुम्हें call कर दूँगा केटी उसे number नहीं देना चाहती तो कहती है कि Monday में आकर खुछ चेक कर लूगे जब केटी यहाँ से जा रही थी तो एलेस की डॉटर जिसका नाम है लेक्सी एक painting बना रही थी लेक्सी केटी को पसंग करती है तो वो painting को केटी को दे देती है घर जाते जाते केटी फिर से जो से मिलती है केटी के हाद में लेक्सी ने देवी painting है तो जो इसके बारे में पुछती है जो को ए painting बहुत ही पसंग आती है तो कहती है कि यह तो एक frying fish है जब ये टाउन में से चलते चलते जाते है तो जो कहती है कितना beautiful day है ये city भी बहुत ही beautiful है जो को हमेशा से पुरा world ढूमना था अब तो वो कुछ भी घुमी नहीं है केटी कहती है कि अभी तो तुमारी कुछ भी age नहीं है तुम अभी भी ये सब चीज़े कर सकती हो इसके बाद इनकी walk खतम होती है और अपने अपने रास्ते चले जाते है जब केटी और Alex बात करे थे तो केटी के बॉस ने देख लिया था जब केटी और boss बात करती है तो boss केटी से कहती है कि Alex की wife थी जो थोड़े सालों पहले गुजर चुकी है उसके बाद Alex की हालत बहुत ही खराब हो चुकी थी boss ने Alex को इतने साल बात केटी के साथ जब वो था तब खुर्ज देखा है इसलिए हो जाती है कि दोनों कपल बनने चाहिए इसलिए सब चीज़े वो केटी को कहती है एक दो दिन में केटी पेंट लेने के लिए आती है Alex उसे पेंट देता है पर यह बहुत ही हेवी है तो Alex उसे पुछता है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें लिफ्ट दे सकता हो Alex जादा इंट्रस्टेंड नहीं है तो इसके लिए मना कर देती है आगे चलती है पर उसके हाथ हर्ट होने लग जाती है वो पीछे मूरती है तो Alex उसे ही देख रहा है Alex फिर उसे लिफ्ट दे देता है Alex पेंट घर में रखने के लिए आना जाता है पर केटी उसे बहार ही रखकर जाने के लिए केटी है केटी फ्लोर बेंड करती है और उसके साथ जो भी है जो और गेटी अब फ्रेंड्स बन चुकी है जो केटी से बुझती है कि लगता है कि थोड़े टाइम तक तुम इसी टाउन में रुखोगी केटी भी इसके लिए वैगरी करती है क्योंकि उसे टाउन अच्छा लगने लगा है रात में हम देखते हैं कि एलेक्स एक बाइसिकल रिपेर करता है वो जाकर केटी के घर के वहार रखकर आता है केटी चूपी रही है तो उसे लगता है कि उसे ढूणते धूणते कोई आ चुका है वो भूछती डर गई थी पर prov कुछ अच्छा करें तो तुम्हें उसे थैंक्यू कहना चाहिए अब यह दोनों एक दूसरे से नाराज है राज में जो और केटी हैंग आउट कर रहे हैं जो बे सब हुआ ये केटी ने जो को बताया है जो कहती है एक स्मॉल टाउन है या छोटे-मोटे जेस्चर तो चलते र नेक्स डे केटी आलेक्स के पास जाती है और कहती है कि वो सौरी है उसे इस तरह से कुछ भी कहना नहीं चाहिए था एलेक्स अब भी नाराज ही है वो कहता है कभी इस तरह की चीज में फिर से नहीं करूंगा ये दोनों बात ही कर रहे थे तभी आलेक्स का बेटा जोश बो जाते जाते कह कर जाता है कि एक चीज तुम भूल रही हो यानि कि बाइसिकल वो लेकर जाए यह वो इंडिकेट करता है लेक्सी भी बाइसिकल अब ले रहे थी है नेक्स इन में देखते है कि जो डिरेक्टिव केटी की इन्वेस्टिएशन कर रहा था उसने CCTV कैमेरेस में देखा है कि केटी ने अपने हेर डाय कर लिये है और वो शौड भी है उसके पास केटी का जो फोटो था इसे वो फोटोशॉप करता है नेशनवेड फिर सब पुलिस स्टेशन में वो फैक्स करवाता है इस फैक्स में केटी का फोटोशॉप किया हुआ फोटो और केटी एक first degree murderer है यह लिखा है next day में हम देखते हैं कि अपने daughter और अपने son को लेकर Alex आज बीच पर जाने वाला है केटी भी अपने bicycle से town में घुम रही थी Alex और वो बात करने लग गये और Alex ने केटी को बीच पर invite किया केटी भी इसके लिए माँच जाती है केटी और लेक्सी की बहुत जम थी है यह बीच पर जाकर shopping करते है जब Alex और उसका बेटा Josh यह अकेले होते है तो Josh कहता है क्या तुमें इससे कोई भी problem नहीं है केटी हमारे साथ है Josh अपनी मदर को बहुत इमीज करता है तो उसके father किसी से भी बात ना करे ऐसा उसे लगता है बीच पर बहुती ब्यूटिफुल डेई इस पेंट करते है Josh एक fish पकड़ता है जिसकी photo Alex लेना चाहता है पर Alex photo ले इससे पहले इस fish को Josh छोड़ देता है Alex नाराज होकर पुछता है तो उन्हें ऐसा क्यों किया Josh कहता है ये photos की memory क्या important है ये जो moment है इसे याद रखना यहां Josh indirectly बोल रहा था कि Alex को हमेशा उसकी wife को याद रखना है Josh हमेशा Alex को तंग करते रहता है केटी उसे कहती है कि एक phase है ये इवन इकल जाएगा Alex केटी से पुछता है कि तुम यहाँ क्यों आई हो एक दिन इसी तरह से vacation पर आये थे और पता चला कि मेरी wife pregnant है हमें लगा कि settle होने के लिए बहुत beautiful town है इसलिए हमने decide किया और हम यही रह गए Alex जब केटी को घर पर चौड़ता है तो केटी उसे अंदर invite करती है उसने जो floor paint किये है वो देखने के लिए उसे बुलाती है Alex जब यह देखता है तो हम पता है यह floor ज़रा खराफ है तो उसका पेर उसमें धस जाता है यह दोनों इस पर बहुत हसते है Alex का बेटा और बेटी यह दोनें सुन रहे है Lexi को अच्छा लगता है कि उसके father को कोई ना कोई तो मिल गया है Nixon में हम देखते है कि डिटेक्टिव अब केटी ने जिस नेवर से help ली थी उसको investigate करता है पर इनेवर उसे कुछ भी नहीं बता दि फिर से हमें टाउन दिखाया जाता है हम देखते हैं कि रात में केटी घूम रही थी उसके बहुत फिश पकड़ रही थी जो एक भाले से था इस स्पेर से फिश कैसे पकड़ने है यह उसे सिखाया जाता है केटी ने फर्स टाइम फिश पकड़ा है तो excited होकर वो एलेस को दिखाने के लिए जाती है एलेस कहता है कि मैं भी फिशिंग के लिए जाता हूँ बस पेर से वो नहीं करता वो कनूज में जाता है और वहाँ से फिशिंग करता है वो केटी से पुछना जाता है कि क्या वो भी उसके साथ कैनल्स में फिशिंग करने के लिए आईगी एलस कहता है कि पूरे वर्ल्ड में ये मेरा ब्यूटिफुल प्लेस है केटी बुछती है कि आपने वाइफ के साथ तुम आया करते थे एलस कहता है कि हाँ केटी बुछती है कि तुम्हारे वाइफ के जाने के बाद अभी भी तुम्हें दुख होता है Alice कहता है कि पहले बहुत हुआ करता था मैंने डिसेड किया था मेरी वाइफ को मैं भूल चाओंगा पर यह सही नहीं है तो मेरी लाइफ का एक ब्यूटिफल पार्ट थी और अगर मैं उसे याद नहीं रखूंगा तो कौन रखेगा टाइम के साथ अब मैं जरा हील होने लगा हूँ मेरे बच्चों के मन में भी मेरी वाइफ की ब्यूटिफल मेमेरीज में रखना चाता हूँ बस एक एक दिन में गुजारता रहता हूँ आज पहले बार में तुम्हारे साथ जब हो तो सही से जीरा हो इस तरह से मुझे लगता है केटी कहती है या आज क्या डे परफेक्ट है सड़नली जोर से वारिश आने लग जाती है केटी और एलेक्स भागते भागते रेस्टॉरंट में आते है एलेकस अपने एक फ्रेंड को कॉल लगाता है तो उन्हें पिक अप करने के लिए आने वाला है बहुत रात है पर फिर भी उसका फ्रेंड नहीं आया इस रेस्टोरन में एक बहुत ही ब्यूटिफुल गाना लगता है इस गाने पर ये दोनों डांस करने लग जाते है और एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते है अजानक से एलेक्स का फ्रेंड वहाता है और इन दोनों को डिस्टब कर देता है एलेक्स का फ्रेंड एक पुलिस है तो केटी उससे बहुत डरती है एलेक्स और उसका फ्रेंड केटी को खर पर छोटते है एलेक्स बहार निकलता है और केटी को जाड के पीछे लेकर जाता है ये दोना एक दुसरी को केस करते है और फिर एलेक्स वहाँ से निकलता है एलेक्स का फ्रेंड से चिड़ाने वाला था पर एलेक्स कहता है कि प्लीज चिड़ाओ मत आलेक्स आज दिन बर भाहर था तो उसके किड्स ने उसे बहुत मिस किया है आधी रात में आलेक्स अपनी वाइफ की रूम में जाता है यहां हम देख सकते हैं कि आलेक्स की वाइफ मरने से पहले बहुत सेरे लेटर लिख कर गई है ये लेटर उसके बच्चे जब गैजवेट होंगे उनके लाइफ में अलग-अलग पॉइंट्स पर यह उसे देने के लिए कहती है एलेस की वाइब वो कैंसर था इसी वज़े से मनने से पहले वह सब लिख कर गई है जॉर भीesian करता है कि एलेस उसकी मदर के रूम में है एलेस जब नीचे आता है तो जॉर जाना अलार नहीं है तुम ऐसा कुछी मत करो एलेस कहता है कि मैं भी तुमारी मॉम को बहुत मिस करता हूं ये मेरे लिए भी बहुत हार्ट है फ्लीज मुझे समझ लो नेक्से में हम देखते है कि डिरेक्ट्ट्व केटी के घर में सब जीज़े ढूंटा है यहाँ पर उसे हैंड़ाइटिंग दिखती है जो हैंड़ाइटिंग केटी के नहीं है उसके वो नेवर की है नेवर ने कहा था कि वो केटी को नहीं जानती थी पर अब उसे मालूम है कि वो केटी को जान दी है केटी भी अपनी neighbor को call करती है और कहती है कि वो एक अच्छे जगा पर पहुच गई है वो उसे help करने के लिए thankful है पर समय टाउन दिखाय जाता है केटी और Alex अब एक official late पर जाते है रात में एक दुजरे के साथ intimate हो जाते है नेक्स डे हम देखते है कि Alex पुलिस टेशन पर आता है है पता है कि Alex का फिरेंड पुलिस में इसलिए अपने फिरेंड से बात करने के लिए आया था यहाँ पर पुलिस टेशन में वो केटी का फोटो देखता है फर्स डिगरी मर्डर के लिए वो वांटेड है यह देख पाता है एलेस बहुत ही घुस्सा होता है और डाइगली केटी को कंफरेंट करने के लिए पोच्छता है केटी का नाम अलग है तो उसी नाम से उसे पुकारता है केटी कहती है कि मैं सब को समझा सकती हो पर एलेस कहता है कि तुम्हें एक जुटी हो मैं तुम पर किस तरह से ट्रस्ट कर सकता हो तुम मेरी फैमिली से भी मिली तुम्हें शरव माने चाहिए थी एकि मैं एक बैड रिलेशन्शिप में थी इसी वज़े से मैंने इस सब किया है एलेस कुछ भी नहीं सुनता और वहाँ से निकल पड़ता है नेक्सिन में हम देखते कि डिरेक्ट्यू को उसके बॉस ने बुलवाया है केटी वांडेड है इस तरह से डिरेक्ट्यू ने फैक्स किया था पर बॉस उस पर नाराज है बॉस कहता है केटी ने कुछ भी नहीं किया है तुमारी वाइफ है इसलिए तुम कुछ भी करोगे यह सही नहीं है यहां में अब पता चला है केटी और डिरेक्ट्यू हस्बन वाइफ थे मुवी के वास में हमने देखा था केटी जकमी थी और भाग रही थी यह उसके हस्बन ने याने की डिरेक्ट्यू नहीं किया था बॉस डिरेक्ट्यू से बुछता है कि हमेशा तुमारे हाथ में वाटर बॉटर रहती है इसमें क्या है यह तुम मुझे दिखाओ बॉस चेक करता है तो इसमें लिकर है बॉस अब डिरिक्ट्यू को सस्पेंड कर देता है अब हमें फ्लैश्बाइक दिखा जाता है जिसमें हम देखते केटी और उसका अस्बन याने की डिरिक्ट्यो ये दोनों लंज कर रहे थे डिरिक्ट्यू को हमेशा से ही ड्रिंकिंग प्रॉल्म थी केटी ने टेबल से बॉर्टर उठा ली जिससे डिरिक्ट्यू डिस्टब हो गया और केटी को उसने बहुत मारा था क्या रिलेशन्शेप हमेशा से अब्यूसियू थी तो केटी वहाँ से जल्दी से भाग गये धिक्ट्यू केटी को कुछ भी हालत में ढूना चाता था इसलिए पूरी नेशन वाइड उसने वो वांटेड है इस तरह का फैक्स कर दिया केटी अब बहुत रोती है लेश भी अब उसे हेट करने लग गया है तो इस टाउन में वो क्यों रुकेगी इसलिए बैक बैक करती है यहाँ पर उसकी फ्रेंड जो भी आती है जो कहती है कि तुम अब फिर से क्यों भाग रही हो इस तरह से तुम हमेशा के लिए भागती रही तो कभी भी तुम स्टॉप नहीं होगी केटी कहती कि तुम समझ नहीं सकती है उस पर चिर जाती है वो जो कहती है यह तुम भी किसी ना किसी चीज़ से भागी रही हो इसलिए तुम इस टाउन में हो जो को ज़रा हटफुल मैसस होता है और वो वहाँ से चली जाती है थोड़ी दर में Alice को भचता होता है केटी क्या कह रहे थी उसे सुन लेना चाहिए था वो केटी के घर तक आता है पर केटी वहाँ से निकल गई है वो जल्दी से पोर्ट तक आ चाता है जहाँ पर केटी है उसे रुकने के लिए कहता है कետ केटी के मैं नहीं रुख सकती मेरा हस्पर मुझे धोन लेगा एलेस कहता है कि हम पुलीस के पास जाएंगे केटी केटी कि वही पुलीस है एलेस उसे हग करते हैं और कहता है कि मैं तुमसे आप प्यार करने लग गया हूं इस मैसेज से डिरेक्टू को बता चल जाता है केटी कहा है इसके बाद हम देखते केटी और एलेक्स की रिलेशन्शिप बहुत है अच्छे से डेवलेप हो चुकी है एलेक्स के बच्चे भी अब केटी को पसंद करने लग गए है एलेक्स वरीड होता है कि जॉश को केटी पसंद नहीं आती तो जॉश उसे कहता है कि तुम वरी मत करो अब मुझे केटी पसंद आने लग गई है अपने फादर खुश रहे यही उसे लगता है फोर्त अब जुली आता है और पूरा टाउन सेलिबरेट कर रहा है तब ही वहाँ डिरेक्ट्व पहुच आता है टाउन में आकर डिरेक्ली एलेक्स के शॉप पर यह पहुचता है यहाँ अबर लेक्सी काम कर रही है लेक्सी लेक्ट्व से कहती है कि तुम हो को डिरेक्ट्व अपने आपको इंट्रडूस कराता है Lexi को लगता नहीं कि यह डिट्यू है क्योंकि यह ड्रंग है डिट्यू फिल लेक्सी को केटी का फोटो दिखाता है Lexi स्मार्ट है तो केटी के बारे में उसे कुछ भी नहीं बताती डिट्यू को लगा था कि यहाँ कुछ न कुछ तो गड़ है एलेक्स जब लेक्सी को लेने के लिए आता है तो एलेक्स का वो बीचा करता है बीच के पास आकर सब लोग मज़े कर रहे हैं डांस कर रहे हैं वहां एलेक्स और केटी भी है इन दोनों को डिटेक्ट्टू देख लेता है रात में फायरवक्स जलाने के लिए अपने साथ जौश को भी लेकर जाता है केटी और लेक्सी शौप पर ही रुकते है केविन हमेशा से उन पर नज़र रख रहा था जब केटी और लेक्सी सोय हुए है तो केटी को सबना आता है और सबने में जो उसे कह रही है कि वो आ चुका है जिससे तुम भाग रही थी वो इस टाउन में है इस सबने से डिस्टब होकर केटी उठती है तो एक्चुल में केविन घर में है केविन उसे कहता है कि हम दोनों को बात करने चाहिए मैंने तुम्हें बहुत ही मिस किया है केटी लेक्सी से दूर डिरेक्टू को बाहर लेकर आती है डिरेक्टू लेक्सी से माफ़े मांगता है कहता है कि कभी भी इस तरह से फिर से नहीं होगा केटी आप उसे माफ नहीं करने वाली कहती है कि हम दोनों कभी भी आप कपल नहीं बन सकते हैं डेली टू के हाथ में गन भी है पर केटी उसे नहीं डरती वहाँ से जला जाता है और केटी लेक्सी के पास आती है शौप के सब दर्वाज वगरा बन करती है और लेक्सी को उपर लेकर जाती है केटी को नीचे से आवाज आती है और केविन पूरे शौप को जला रहा है केटी जल्दी से उसके पास जाती है वो लाइटर से जलाने वाला था उसे रोक लेती है उससे कहती है कि मैंने अब रिलाइज किया है कि हम दोने एक परफेक्ट जोडी है तो उसके करीब आती है और वापस आने लगता है, केटी लेक्सी को बचाने के लिए उपर जाना चाती है, पर डिटेक्ट्व पानी से बाहर आकर लेक्सी को बहुत मार रहा है, एलेक्स थोड़ी दिर में वहाँ पोचता है, और लेक्सी को बचा लेता है, एलेक्स लेक्सी को बचा रहा था, इसी लिटरस लिखे थे, यह सारे लिटरस अभी तक इंटाइक्ट है, जॉज की मदर का रूम जल जुका है, तो बहुत रोता है, एलिस कहता है, कि जिस तरह से पहले रूम था, उसी तरह से हम फिर से बिल्ट करेंगे, जॉज कहता है, कि मौम को मैं बहुत मिस करता हूँ, एलिस भ जब केटी को कहती है कि तुम बहुत सारे पिक्चस लेना सारी मेमर्यस हमेशा in-tac रखना जब केटी एलेक्स के साथ है तो एलेक्स केटी को एक लिटर देता है यह लेटर एलेक्स की वाइफ ने एलेक्स की नई वाइफ जो होगी उसके लिए लिखा था Katie लेटर पढ़ती है, इस लेटर में लिखा होता है, अगर तुम ये लेटर पढ़ रही हो, तो Alex तुम से सबसे ज़्यादा प्यार करता है, अगर ओ नहीं करता, तो कभी तुम्हें नहीं मिलता Alex की वाइब ने और लिखा होता है, कि वो खुश है कि Katie Alex को मिल चुकी है इस लेटर में वीश होती है, कि शायद में तुम से मिल पाती, या किसी ना किसी वैसे, शायद में तुम से मिल भी रही होंगी Katie फिर इस लेटर के साथ एक फोटो देखती है, या जो फोटो है, इसमें जो और जॉश है, क्यानि कि Alex की वाइफ जो ही है मुवे में हमें जो दिखी थी, यह जो की स्पिरिट थी, एलेक्स की वाइफ मरने के बाद भी इसी टाउन में थी, क्योंकि वो देख सके कि उसकी फैमिली किस तरह से है वो अच्छे तरह से रह सके, इसलिए हमेशा उन पर वो नज़र रखती थी एलेक्स और केटी की रिलेशनशिप आगे बढ़ाने के लिए भी जो का ही हाथ था मुवे के लास्ट में हमने देखा है कि जो अब इस टाउन से चली जाती है यानि कि जो की स्पिरिट अब खोश है कि एलेक्स को केटी मिल चुकी है इस लेटर में जो ने और भी लिखा है वो लिखती है कि तुमें उनका खैल रखना है वो खोश है कि लेक्से के वेडिंग डे पर केटी भी उसके साथ होकी वो विशफिल है कि केटी उनके फैमेली अब कंपलीट करेगी इसी एक beautiful note पर एक movie end हो जाती है अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेंड़ोविशन आइकोन दवाने मत भूलिए फिर से मिलेंगे और एक new movie के साथ तब तक लिए thank you और आपने आपका ख्याल रखिया